हालेलुया। सो हम एक ऐसे संसार के अंदर रहते हैं, ऐसी दुनिया में हम रहते हैं जहां पर बहुत सारी चीज़ों को लेकर कंपटीशन है, बहुत सारी बातों को लेकर कंपटीशन करते रहते हैं एक दूसरे के साथ में, है ना। ऐ-, ऐसी दुनिया के अंदर हम रहते हैं जहां पर एक व्यक्ति अपने आप को दूसरे से बेहतर दिखाना चाहता है। अगर किसी ने हमारे सामने कोई अपनी खूबी बता दी तो हम भी पीछे नहीं रहते हैं अपनी खूबियों की झड़ी लगाने में, चाहे वो हो भी ना। हम ऐसे संसार में रहते हैं जहां पर बहुत कंपटीशन चलता है, अपने आप को बेहतर दिखाना। मेरी देखो मैं, मैं देखो इस कास्ट से बिलोंग करता हूँ, देखो मैं इस जाति से बिलोंग करता हूँ, देखो मैं इस प्रकार की नौकरी करता हूँ, देखो मैं इतना कमाता हूँ, देखो मैं, अ, मेरे अंदर ये टैलेंट है, ये मेरे अंदर ये खूबी है। हम है कि नहीं ऐसी बातें? गलत तो नहीं बोल रहा मैं। हमारे चारों ओर ऐसा ही माहौल है, हम ऐसे ही दुनिया में रहते हैं। और कई बारी हम जो मसीही लोग हैं वो भी इन चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व होते हैं। हम कई बार ये भूल जाते हैं कि जो मैं कर रहा हूं, जो मैं बोल रहा हूं, इसके अंदर वो सच्चाई नहीं है जिसे मैं दिखाना चाहता हूं। अपने आप को जैसा मैं प्रेजेंट कर रहा हूं, दिखा रहा हूं, उसमें वो सच्चाई नहीं है जो मैं दिखाना चाहता हूं। ये बात हम भली भांति जानते हैं, लेकिन जिस वक्त कहनी होती है उस वक्त हम सिर्फ कह देते हैं, हम देखते नहीं हैं। कंपटीशन है, अपने आप को बेहतर दिखाना है, अपनी कास्ट को लेकर, अपनी इनकम को लेकर, अपनी, आ, ब्यूटी को लेकर, बहुत सारी चीज़ें कंपटीशन है। और यही कंपटीशन चर्चेज में भी आ जाता है। यही जो आपसी कंपटीशन है ये चर्च के अंदर भी आ जाता है और अक्सर चर्च के अंदर भी मसीही भाई बहनों के बीच में ये चीज़ें दिखाई देती हैं। कारण क्या होता है इसका, इसका परिणाम क्या होता है? इसका परिणाम यही होता है कि बस हम अपने आप को ही एक दूसरे को दिखाते रहते हैं। हमारा जो उद्देश्य है, हमारा जो लक्ष्य है, उससे हम भटक जाते हैं। बाइबल हमें यह सिखाती है कि हम अपने जीवन के द्वारा यीशु को एक दूसरे के सामने प्र-, प्रदर्शित करें। अपने जीवन से, अपने जीवन में यीशु को हम लेकर बाहर निकले ताकि मसीह हमारे अंदर दिखाई दे सके। लेकिन अपने आप को प्रदर्शित करने के चक्कर में हम अपने सही उद्देश्यों से चूक जाते हैं और इस प्रकार के जीवन से प्रभु की महिमा नहीं होती है। और इस प्रकार से आपसी मतभेद भी उत्पन्न हो जाते हैं, आपसी लड़ाइयाँ भी उत्पन्न हो जाती हैं। लोग चर्च के अंदर ही एक दूसरे को पसंद भी नहीं करते हैं। अभी दो तीन सप्ताह से एक जैसा ही वचन आ रहा है। प्रभु की महिमा हो इसमें भी कि वो कु-, कुछ हमें सिखाना चाहता है। इस प्रकार की बातें जो हैं चर्च के अंदर, अ, ऐसे माहौल को तैयार करती हैं जिसमें एकता पूरी तरह से खत्म होने की कगार पर आ जाती है।
कुलुस्से की कलीसिया के अंदर भी ऐसा ही माहौल था। कुलुस्से की कलीसिया को पौलुस पत्र लिखता है। जो कुलुस्से की कलीसिया थी वो पौलुस के द्वारा स्थापित की गई नहीं थी, वो पौलुस का एक शिष्य था, उसने उस कलीसिया को वहां पर कुलुस्सियों में स्थापित किया था। कुलुस्सियों का जो संस्थापक था वो पौलुस के पास में कुलुस्से की कलीसिया को के जो समस्याएं थी वो लेकर पौलुस के पास में आता है। वो कहाँ है पौलुस, कहाँ पर इस समय में? जेल के अंदर है। और जो मैंने बताई कंपटीशन की बात, वो सेम समस्या इस कलीसिया के अंदर थी। और जब ये समस्या बताई गई पौलुस के सामने, तो पौलुस ये पत्र उनको लिखता है। अनेकों मतभेद थे आपस में, एकता खत्म हो रही थी, एक दूसरे को बताने में लगे हुए थे। इस कलीसिया के अंदर ऐसे लोग पाए जाते थे जो बोलते थे कि तुम्हें पता है मैं यहूदी हूं, यहूदी हूं मैं, मैं अब्राहम के वंश से आया हूं, मैं बिन्यामीन के वंश से आया हूं। और उद्धार भी देखो, मसीह भी देखो, यीशु के, यीशु जो है वो यहूदियों के वंश से ही आया है, इसलिए हम महान हैं। यहूदी अपने आप को ऊपर कर रहे हैं। और वहां पर जो यूनानी ज्ञानवाद को फैलाने वाले लोग भी वहां पर थे, दर्शन शास्त्री यूनानी जो टेढ़ी मेढ़ी बातें लोगों के सामने करते थे, उनको ये म-, वो ये ब-, शिक्षा देते थे कि ठीक है, मसीह को अपने जीवन में हमें स्वीकार करना है, लेकिन एक बात ये है, इस मसीह के साथ साथ हमें ज्ञान भी होना चाहिए, ज्ञान भी होना जरूरी है, बिना ज्ञान के तुम्हारा उद्धार नहीं होगा। यूनानी लोग जो विश्वास में आए थे वो इस प्रकार की शिक्षा दे रहे थे। और यूनानी लोग अपने आप को बता रहे कि देखो मेरे पास ज्ञान है, मसीह है लेकिन मेरे पास ज्ञान भी है, इसलिए मैं महान हूं, यहूदियों तुम महान नहीं हो। तीसरा ग्रुप जो था वो विश्वासी लोग जो अन्य, अ, उनसे आए थे, वो लोग, अ, भी उनके बीच में पिस रहे थे, ऐसे झगड़े के बीच में। और ऐसा माहौल हो गया कि वहां पर उस कलीसिया के अंदर एक बड़ी समस्या उत्पन्न हो गई। वहां पर प्रभु की महिमा नहीं हो रही थी, लोग अपने आप को प्रेजेंट करने लगे। जो यहाँ के पास्टर थे इपफ्रास, वो पौलुस के पास में जाते हैं कि ये समस्या है। जब पौलुस के पास में इपफ्रास ये समस्या को लेकर जाते हैं तो वो उनको एक समाधान बताता है। कलीसिया के लोगों को वो वचन के द्वारा, वो अपने पत्र के द्वारा लिखकर उनको प्रोत्साहित करता है कि भाइयों, हमारा जीवन ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम आपस में ही लड़ने लगे, आपस में ही हमारे बीच में कंपटीशन होता रहे, हम आपस में ही ये दिखाते रहे कि मैं कौन हूं, मैं कौन हूं, तू कौन है, हम बस ये करते रहे। ऐसा नहीं होना चाहिए हमारे बीच में। हमारा जीवन कलीसिया को सिखा रहा है कि हमारा जीवन कैसा होना चाहिए, हमारा स्वभाव कैसा होना चाहिए। आइए हम निकालते हैं कुलुस्सियों की पत्री, उसका अध्याय 3 और उसका 12 से 17 वचन। निकाल लिया?
सबने निकाल लिया? हाथ उठा के बता सकते हैं? तो इस प्रकार की गड़बड़ी जो यहाँ पर कलीसिया के अंदर थी, इसका समाधान क्या बताता है पौलुस? ऐसी चीजें आप अपने बीच में भी देख सकते हैं, हमारे बीच में भी ऐसी चीजें दिखाई देती हैं। हमें पता है, हम जानते हैं, हमने आ, सुना भी है, अपने आप को लोग बेहतर दिखाते रहते हैं। देखो मैं ऐसा नहीं हूं, लेकिन वो ऐसा है, मेरे अंदर ये कमी नहीं है लेकिन उसके अंदर ये कमी है। इस प्रकार अपने आप को बेहतर दिखाने की कोशिश हम कर रहे हैं, लेकिन हम में से कोई बेहतर नहीं है। हम सब इस संसार के अंदर एक ऐसे माहौल में रहते हैं जहां चारों ओर पाप है और कहीं ना कहीं हम कहीं रोजाना किसी न किसी पाप से होकर गुजरते हैं। परफेक्ट हम में से कोई नहीं है। हमें ये अपने आप को याद दिलाना है। यहां पर पौलुस क्या कहता है, बारह में पढ़ते हैं, अतः परमेश्वर के उन चुने हुओं के सदृश जो पवित्र और प्रिय हैं, अपने हृदय में सहानुभूति, करुणा, दीनता, विनम्रता और सहनशीलता धारण करो। हालेलुया। जो तुम घमंड कर रहे हो, जो तुम आपस में अपने आप को प्रदर्शित कर रहे हो, ये तुम्हारा, तुम्हारे लिए सही नहीं है। ये तुम्हें ऐसे अपने जीवन को नहीं जीना है, तुम्हें ऐसे नहीं बनना है। तुम्हें कैसे बनना है? तुम अपने हृदय में सहानुभूति, करुणा, दीनता, विनम्रता और सहनशीलता धारण करो। ये आदेश है कुलुस्से की कलीसिया के लिए। इन चीजों को अपने जीवन में लेके आना है। ये गुण जो बताए गए हैं ये स्वयं परमेश्वर के गुण हैं। पवित्र आत्मा के फल हम इनमें देखते हैं। वो उनको बताना चाहता है कि कलीसिया के अंदर आपका आपसी व्यवहार किस प्रकार का हो। वो बताता है कि इन गुणों को अपने जीवन में धारण करो। ये किसके गुण हैं? किसके गुण हैं ये? प्रभु यीशु मसीह के गुण हैं। बाइबल मैं पिछली बार भी बता रहा था, जो जिन बातों को बाइबल कहती है कि हम उन्हें अपनाएं, वो सच में प्रभु के गुण हैं। परमेश्वर अपने गुण हमारे जीवनों में डालना चाहता है। आपको याद होगा जब हम उत्पत्ति के अंदर पढ़ते हैं कि परमेश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप में बनाया। अपने स्वरूप में बनाए जाने का मतलब क्या है? उसने अपना प्रेम, अपनी, अपना चरित्र, अपना व्यवहार, अपनी पवित्रता मनुष्य के अंदर डाली थी, लेकिन पाप के कारण वो सारी ध्वस्त हो गई। परमेश्वर की योजना ये थी कि वो आदम के द्वारा जिसके अंदर उसने अपने गुणों को डाला था, वो एक ऐसे संसार को तैयार करे जिस संसार के अंदर प्रेम हो, आपसी एकता हो, पवित्रता हो, अच्छा व्यवहार हो। ऐसी दुनिया होती तो सच में सोचे कैसा होता।
लेकिन पाप के कारण वो सब कुछ तहस नहस हो गया। वो गुण पाप में बदल गए, क्योंकि आदम ने परमेश्वर की इच्छा के चल, अनुसार चलना स्वीकार नहीं किया। वहीं से वो जो गुण थे वो तब्दील हो गए पाप के अंदर। और अब जब हम इन गुणों को देखते हैं, पौलुस यहाँ पे बता रहा है कि तुम अपने हृदय में सहानुभूति, करुणा, दीनता, विनम्रता, सहनशीलता धारण करो। हमें समझने की जरूरत है कि परमेश्वर हमें फिर से वैसा बनाना चाह रहा है जैसे हम बनाए गए थे। हालेलुया। परमेश्वर हमें फिर से वैसा बनाना चाहता है जैसे हम बनाए गए थे। इसलिए वो यहां पर कहता है इन गुणों को तुम धारण करो। ये गुण किसके गुण हैं? मसीह के गुण हैं। अगर हमें अपनी कलीसिया के अंदर इस प्रकार की गड़बड़ी से बचना है, याद रखिए इस प्रकार की गड़बड़ियां, इस प्रकार की बातें, इस प्रकार का भेदभाव कलीसिया को तोड़ सकता है। हम आपस में एक दूसरे के लिए ठोकर का कारण बन सकते हैं। हमारा ये स्वभाव एक दूसरे को गिराने का कारण बन सकता है। हमें इनसे बचना है और अपने जीवनों में हमें इन गुणों को अपने जीवनों में हमें धारण करना है। किसके गुण हैं ये? मसीह के गुणों को हमें धारण करना है। हालेलुया। हमें मसीह के गुणों को धारण करना है। पौलुस उनको सिखाता है मसीह को पहन लो। किस प्रकार मसीह को पहनने है वो? मसीह के, मसीह को पहनने का मतलब है मसीह के गुणों को अपने जीवन में धारण कर लीजिए। हालेलुया। मसीह के, हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह के जीवन को देखिए, क्या दिखाई देता है आपको? ये जो हमने सीखी है, जो हमने पढ़ी है, क्या ये चीज हम उनमें नहीं देखते? ये उनके गुण हैं। अगर हमें अपनी कलीसिया के अंदर वो एक दूसरे की उन्नति का कारण बनना है, एक दूसरे को ऊपर उठाने का कारण बनना है, अगर हमें अपनी कलीसिया को एक अलग स्तर पर लेके जाना है, हम सबको मेहनत करनी पड़ेगी। और ये मेहनत अपने आप को बदलने की मेहनत भी है, अपने आप को जीरो करने की मेहनत भी है। प्रभु यीशु के बारे में वचन कहता है कि उसने अपने आप को राजा होते हुए भी अपने आप को राजा नहीं समझा, वरन अपने आप को शून्य कर दिया। जो वो परमेश्वर, जो स्वर्ग का परमेश्वर है, जो हमें बनाने वाला, हमें रचने वाला है, जो इस संसार को अपने आक, अपने हाँ मुट्ठी में रखने वाला परमेश्वर है, वो परमेश्वर अपने स्वर्गीय सिंहासन को छोड़कर इस संसार के अंदर आकर अपने आप को शून्य कर देता है। और हम अपने आप को कहते हैं हम मसीह के बंदे हैं, हम मसीही लोग हैं। क्या हम अपने आप को शून्य करते हैं? क्या हमने अपने आप को जीरो कर लिया है? क्या हमने अपने आप को छोटा बना लिया है? अपने आप को महान बनाने में लगे हैं, अपनी खूबियां गिना रहे हैं, अपनी डिग्रियां दिखा रहे हैं, अपना बिजनेस दिखा रहे हैं, अपना रुतबा दिखा रहे हैं, अपने स्किल गिनवा रहे हैं। कोई फायदा नहीं है। क्या आप अपने आप को के जीवन से मसीह को एक दूसरे को दिखा रहे हैं?
जब हम अपने आप को जीवन से मसीह को दर्शाते हैं एक दूसरे के सामने, हम ये दिखाते हैं, देख मसीह ऐसा है। हालेलुया। क्या दिखाते हैं? देख मसीह ऐसा है। उसके गुणों को हमें धारण करना है। उसके गुणों को धारण करने के बगैर हम एक अच्छा मसीही जीवन कभी नहीं जी पाएँगे। वैसा जीवन कभी नहीं जी पाएँगे जिससे परमेश्वर की महिमा होती है या कलीसिया की उन्नति होती है। हालेलुया। मसीह के गुणों को हमें धारण करना है। इससे पहले वो पाँच नकारात्मक बातों को अपने जीवन से निकाल देने की, त्याग देने की बात कहता है। आइए हम देखते हैं ऊपर आठवें, परंतु अब तुम भी इन सब बातों को अर्थात क्रोध, रोष, बैर भाव, निंदा और मुँह से गालियाँ बकना छोड़ दो। एक दूसरे से झूठ मत बोलो, क्योंकि तुमने अपने पुराने मनुष्यत्व को उसके बुरे कार्यों सहित त्याग दिया है। इन इन गुणों को, इन पाँच बातों को अपने जीवन से वो निकाल देने के लिए कहता है। और इन पाँच गुणों को अपने जीवन में नीचे हम बारह में पढ़ते हैं, अपने जीवन में धारण करने के लिए हमें कहता है। क्या हमने अपने पुराने मनुष्यत्व को त्याग दिया है? पुराने कर्मों को त्याग दिया है? कलीसिया के अंदर हमारे पुराना मनुष्यत्व ही गड़बड़ियों को लेकर आता है। याद रखिए, हमारी कलीसिया में किस प्रकार हम अपने जीवन से हम किस चीज को प्रदर्शित कर रहे हैं। मसीह को हमें पहन लेना है, अर्थात उसके गुणों को हमें धारण करना है। हालेलुया। ये गुण हमारे अंदर होने चाहिए। सहानुभूति, करुणा, दीनता, विनम्रता और सहनशीलता। यहाँ पे लिखा धारण करो, यानी कि पहन लो इन चीजों को। हालेलुया। क्या आप जब नए वस्त्र लेते हैं, नए कपड़े लेते हैं, क्या उनको अपने पुराने कपड़ों के ऊपर पहनते हो? हाँ जी, कितनों ने पहने? नए कपड़े ले लिए और पुराने कपड़ों के ऊपर पहन रहे हैं। कैसे पहनोगे नए कपड़ों को? अपना पुराने उतारने पड़ेंगे, तभी वो सही सेट बैठेंगे, सभी वो अच्छे लगेंगे। पुराना मनुष्यत्व को हमें इसी प्रकार उतार देना है और एक नए मनुष्यत्व को जो मसीह से हमें मिलता है, हमें उसे पहन लेना है। हालेलुया। तब कलीसिया के अंदर आपसी प्रेम और आपसी एकता की आ, वो माहौल पैदा हो सकेगा जिसमें आप एक दूसरे की उन्नति का कारण बनेंगे। हालेलुया। आगे बढ़ते हैं। मसीह के गुणों को हमें धारण करना है। और तेरह वचन क्या कहता है? और यदि किसी को किसी पर दोष देने का कोई कारण हो तो एक दूसरे की सह लो और एक दूसरे के अपराध क्षमा करो, जैसे प्रभु ने तुम्हारे अपराध क्षमा किए वैसे ही तुम भी करो। हालेलुया। मसीह के गुणों को धारण करने की बात हम कर रहे हैं। तेरह में हम क्या सीखते हैं?
किसी के, किसी पर दोष देने का कोई कारण हो एक दूसरे की, तो एक दूसरे की सह लो, दूसरे एक दूसरे के अपराध, एक दूसरे के, समझ रहे हैं आप, दूसरे के नहीं, एक दूसरे के। मैं अगर मैंने प-, किसी को माफ किया है, अगर मेरे से गलती, उसे भी मुझे माफ करना चाहिए। एक दूसरे को, एक दूसरे के सह लो, एक दूसरे के अपराध क्षमा करो, और जैसे प्रभु ने तुम्हारे अपराध क्षमा किए वैसे ही तुम भी करो। हालेलुया। माफ करना, फिर से मैं बोलता हूं, पिछले हफ्ते भी शायद मैंने बोला था, बहुत टफ है, बहुत मुश्किल है। हमारा अहम आड़े आ जाता है, मैं क्यों माफी मांगूं, मैं क्यों झुकूं उसके सामने, मुझ-, मैं क्यों, वो आए मेरे पास माफी मांगने, मेरे पैर पकड़े, फिर मैं माफ करूंगा। क्या यीशु ने आपके, आपसे यही कहा है? प्रभु यीशु मसीह ने आपके उन पापों को भी क्षमा कर दिया जो घिनौने थे, जो ऐसे पाप थे जो बिल्कुल सच में आप लोग महसूस करते हैं, कर सकते हैं अपनी जिंदगी में। मेरे जीवन में इतना घिनौना पाप जिसको आपने ये सोचा होगा कि इसको शायद परमेश्वर माफ नहीं करेगा, मैंने चोरी कर ली शायद प्रभु उसको माफ कर देगा, मैंने और कुछ कर लिया उसको माफ कर देगा, लेकिन ये जो पाप मैंने किया है शायद इसको प्रभु माफ नहीं करेगा। लेकिन आपने जब प्रभु को जाना, प्रभु के वचन को सुना, आपने महसूस किया कि पिता ने मेरे इस पाप को भी माफ कर दिया। हालेलुया। परमेश्वर ने हमारे घिनौने पापों को माफ कर दिया और हमने कुछ ऐसा नहीं किया था कि वो खुश होके हमारे पापों को क्षमा करे। ऐसा कुछ नहीं किया था हमने कि वो हमसे बहुत ज़्यादा, आ, प्रोत्साहित हो जाए, खुश हो जाए, ओ मेरा बेटा मैं बहुत खुश हूँ तुझसे और मैं तुझे ना तेरे पाप माफ कर देता हूँ। ऐसा नहीं था। हम ठीक वैसे ही हैं, वैसे ही थे जिस प्रकार एक बच्चा कीचड़ के अंदर गिरा हुआ होता है और उसका पिता जब उसे देखता है वो भाग के उसको गले में उसको उठा लेता है, उसको गोदी में उठा लेता है। वो ये परवाह नहीं करता कि उसके कपड़े गंदे हो जाएंगे, मैले हो जाएंगे, वो उस, वो सिर्फ अपने बेटे को देखता है, मेरे बेटे को चोट ना लग जाए, मेरा बेटा गंदा हो गया। वो उसको उठाता है, उसको नहलाता है, उसे साफ करता है। पिता परमेश्वर ने भी आपके उन पापों की परवाह नहीं की, उस तमाम हमारे पाप ने क्षमा कर दिए। अगर हम पिता परमेश्वर की उस माफी को महत्व देते हैं, अगर उस माफी को आप समझते हैं, अगर आप उस मा-, माफी की गहराई को समझते हैं, तो हम भी माफ कर सकेंगे।
अगर हम किसी को माफ नहीं करते हैं, इसका मतलब हमारे लिए परमेश्वर ने जो हमारे, हमें माफ कर दिया, वो परमेश्वर की माफी हमारे लिए मायने नहीं रखती। अगर आप परमेश्वर की माफी आपके लिए मायने रखती है तो आप भी दूसरों के गुनाहों को माफ करोगे। एक दूसरे के पाप क्षमा करो, सह लो। बड़ा मुश्किल होता है। देखो इसका व्यवहार कैसा है, ये तो लगता ही नहीं कि ये मसीही है, ये ऐसे क्यों करता है, ये ऐसे चर्च में क्यों आता है, बाहर मैंने इसको देखा था ये कर रहा था, यहां पर आके बड़ा धार्मिक बन रहा है। देखो इसने मुझे ऐसा बोल दिया, इसने मुझे ऐसा क्यों बोला, उसने मेरी बेइज्जती कर दी। सहना जरूरी है, सहना पड़ेगा। यीशु ने भी आपको, मेरे को, हम सबको सहा है। कई बारी हमें किसी को एक नई दिशा देने के लिए हमें उसको सहना भी पड़ता है, उसके लिए प्रार्थना भी करनी पड़ती है, उसके साथ बैठना भी पड़ता है, उसके साथ बातचीत भी करनी पड़ती है। क्या हमारा व्यवहार इस प्रकार का है? सहनशीलता जरूरी है। सहनशीलता परमेश्वर का एक गुण है। क्या सहनशीलता है हमारे अंदर? कितनी बार हमारा क्रोध हमें, हमारे रिश्तों को तोड़ने का कारण बन जाता है। कितनी बार हमारे अंदर का जो, जो आग है एकदम से बाहर आ जाती है, ऊपर ही रहती है वो। और कितनी बार वो थोड़ा सा गुस्सा, वो छोटा, छोटा सा समय एक बहुत बड़े, बहुत पुराने, बहुत गहरे रिश्ते को तबाह कर देता है। सहनशील हमें होना चाहिए। क्या हमारे अंदर सहनशीलता है? जैसे प्रभु ने तुम्हारे अपराध क्षमा किए वैसे तुम भी करो। जब हम इस प्रकार जब हम करते हैं तब हम क्या करते हैं? जब हम किसी के पापों को जिसने हमारे प्रति गलती की है, क्या जब हम उसको हम माफ करते हैं, जब हम सहन करते हैं, जब हम आ, एक दूसरे को सह लेते हैं, तब हम क्या कर रहे हैं? हम मसीह के गुणों को प्रदर्शित करते हैं। माफ करना मसीह के गुण को प्रदर्शित करना है। मैंने माफ कर दिया क्योंकि यीशु ने भी मुझे माफ कर दिया। मुझे सहना पड़ेगा, मैं सह रहा हूं क्योंकि यीशु ने मुझे सहा था। माफ करना मसीह प्रभु यीशु का एक गुण है। और जब हम माफ करते हैं, हम क्या करते हैं? मसीह के गुणों को प्रदर्शित करते हैं। अर्थात हमें मसीह के गुणों को हम प्रदर्शित करें। अगर आपके अंदर मसीह के गुण हैं तो आप प्रदर्शित करें, उसका प्रदर्शन करें, दिखाएं, माफ करने के द्वारा दिखाएं, सहन करने के द्वारा दिखाएं। हमें मसीह के गुणों को प्रदर्शित करना है। और ये कलीसिया की बात नहीं, बाहर के लिए भी है। हमें बाहर भी मसीह के गुणों को प्रदर्शित करना है। किस प्रकार का हम अपने जीवन से क्या प्रदर्शित करते हैं? जब हम बाहर होते हैं, हम किन गुणों को, किसके फलों को प्रदर्शित करते हैं? क्या हम मसीह के फलों को, मसीह के गुणों को प्रदर्शित करते हैं बाहर? हमें मसीह के गुणों को प्रदर्शित करना है।
जब हम मसीह के गुणों को प्रदर्शित करेंगे, हालेलुया, तब कलीसिया के अंदर एक नयापन हम देख पाएंगे। परमेश्वर के प्रेम को आप अपने जीवन में देख पाओगे, परमेश्वर की सामर्थ को आप अपने जीवन में देख पाएंगे। और इसका परिणाम सिर्फ कलीसिया के अंदर ही नहीं, आपके परिवार में भी सकारात्मक रीति से दिखाई देगा। हालेलुया। आगे पढ़ते हैं, मसीह के गुणों को धारण करना, उनको प्रदर्शित करना बहुत मुश्किल लगता है ये भी, है ना। हम, हम पाप से संघर्ष कर रहे होते हैं, पाप से लड़ रहे होते हैं। किस प्रकार मैं मसीह के गुणों को धारण करूं, किस प्रकार मैं मसीह के गुणों को प्रदर्शित करूं। कुछ भी कुछ थोड़ा मुझे कोई बोल देता है तो एकदम से मैं फूट जाता हूं बम के जैसे। किस प्रकार मैं मसीह के प्रेम को प्रदर्शित करूं, क्या करना पड़ेगा मुझे? चौदह पद में देखिए क्या लिखा हुआ है, और इन सब के ऊपर प्रेम जो सिद्धता का कटिबंध है बांध लो। हालेलुया। कटिबंध जो है वो तैयारी को दर्शाता है। यहूदी लोग खुले कपड़े पहनते थे, चोगा टाइप, तो वो तैयार नहीं, मतलब उनको कुछ काम करने के लिए तैयार होना है तो वो एक कटिबंध बांधते थे, बेल्ट बांधते थे। मतलब बेल्ट बांधने का मतलब है तैयार हो जाना। क्या लिखा है? और इन सब के ऊपर प्रेम जो सिद्धता का कटिबंध है बांध लो। प्रेम शब्द के ऊपर यहां पर जोर दिया गया है। हालेलुया। अगर हमें मसीह के गुणों को धारण करना है, मसीह के गुणों को दिखाना है, प्रदर्शित करना है, तो हमें मसीह के प्रेम से अपने आप को भरते जाना है। हालेलुया। मसीह के प्रेम से अपने आप को निरंतर भरते जाइए। हमारी जिंदगी सेम ऐसी ही है जैसे सेल फोन की होती है, मोबाइल की। जैसे हम दिन भर एक बार चार्ज किया, हम उसको चलाते रहते हैं, फिर एक समय पर आकर उसकी बैटरी लो हो जाती है, उसको दोबारा लगाना पड़ता है। हमारा प्रवृत्ति भी ऐसी ही है, हमारा स्वभाव भी ऐसे ही है। हम कुछ समय तक बहुत मसीह के प्रेम को बहुत दिखाते हैं, बहुत धार्मिक अपने आप को करते हैं, लेकिन एक समय पर आकर हम डाउन होने लगते हैं। और ये जिंदगी भर के लिए होता रहता है। हम कभी ऊपर होते हैं, कभी हम नीचे होते हैं, कभी हम आत्मिक रीति से ऊपर उठेंगे, कभी नीचे जाएंगे, लेकिन हमें चलते जाना है। हमें निरंतर अगर मसीह के गुणों से भरते जाना है और इस संसार के अंदर मसीह के गुणों को प्रदर्शित करना है, तो हमें निरंतर उसके प्रेम से भरते जाना है। लगातार हमें उसका प्रेम चाहिए। हालेलुया। निस्वार्थ प्रेम की भरपूरी सिर्फ प्रभु यीशु मसीह के द्वारा ही प्राप्त की जा सकती है। निस्वार्थ, निस्वार्थ प्रेम की भरपूरी सिर्फ यीशु मसीह के द्वारा प्राप्त की जा सकती है। वो अपने आप हमारे अंदर कभी उत्पन्न नहीं होती। हमारे जीवन में स्वार्थ इतना होता है, हम खुद के बल से किसी को प्यार भी नहीं कर सकते।
कि हम क्या हम कर सकते हैं? हम खुद की सामर्थ्य से किसी से प्रेम भी नहीं कर सकते, सच्चा प्रेम भी नहीं कर सकते। उसके लिए भी हमें मसीह के ऊपर निर्भर होने की जरूरत है। मसीह के प्रेम से अपने आप को जब हम भरते हैं तब ही हम किसी से प्रेम कर पाते हैं, तभी हम अपने परिवार में भी उस प्रेम को बनाकर रख पाते हैं, तभी हम कलीसिया में आपस में एक दूसरे से वैसे प्रेम कर पाते हैं। कैसे भरेंगे मसीह के प्रेम से? कैसे भरेंगे मसीह के प्रेम से? परमेश्वर की ओर अपनी आंखों को लगाइए। अवलोकन समझते हैं? अवलोकन क्या मतलब होता है अवलोकन का? ध्यान से देखना। बोलिए ध्यान से देखना, बोलिए ध्यान से देखना। प्रभु यीशु मसीह को ध्यान से देखिए, उसके प्रेम को ध्यान से देखिए, उसके व्यवहार को ध्यान से देखिए, उसके कार्यों को ध्यान से देखिए, उसकी सहनशीलता को ध्यान से देखिए। कहां पर देखेंगे? वचन के अंदर। वचन पढ़िए। उसके प्रेम को अगर हमें भरना है निरंतर, हमें उसको प्रभु यीशु मसीह को देखने की जरूरत है। एक लड़का था जापान वर्ल्ड वॉर के दौरान, जापान में जब जापान में युद्ध चल रहा था तो वहाँ पर उस युद्ध के दौरान एक बच्चा कहीं से जा रहा था, उसकी पीठ के ऊपर उसका छोटा भाई था। शायद वो बच्चा रहा होगा 8-10 साल का। उसके पीठ के ऊपर उस-, उसने अपने छोटे भाई को बांध रखा था। शायद युद्ध के दौरान उसके परिवार के सब लोग मर चुके थे, वो अकेला बचा था और वो रो रहा था और वो अपने भाई को दफनाने के लिए जा रहा था। एक सैनिक ने उसे देखा, उसने बोला, बेटा एक काम कर, तेरा भाई जो तेरी पीठ के ऊपर है ये मर चुका है, इसको उतार के फेंक दे, क्यों? ताकि तू अच्छे से चल सके, ताकि तू अच्छे से दौड़ सके। तुम्हारी कमर पे जब तक ये बोझ रहेगा तो चल नहीं सकेगा। तुम ये तुम्हारे ऊपर जो बोझ है ये तुम्हें चलने नहीं देगा, इसलिए ऐसा कर, इसको उतार के इसको फेंक दे, मर गया ये। उसने बोला, मैं कैसे फेंक दूं, ये मेरा भाई है। हालेलुया। उन्हें बोला, मैं कैसे इसे फेंक दूं, क्योंकि ये मेरा भाई है। वो अपने कंधे पर उठा के उसको चल रहा था। कलीसिया, हमें इस प्रकार अपने भाइयों को अपने कंधे पर उठाकर चलने की ज़रूरत है। हमारे आसपास रहने वाले कोई परफेक्ट नहीं है, पाप में मरे हुए लोग हैं, पाप की दशा से निकल रहे लोग हैं, संघर्ष कर रहे लोग हैं। इसलिए एक दूसरे को उठाकर चलिए।
इस प्रकार का प्रेम हमारे अंदर हो कि मेरा भाई जो गलती कर रहा है, जो ऐसा जीवन जी रहा है, ये मेरा भाई है। अब ये पाप में अपने जीवन को जरूर जी रहा है, अब इसका व्यवहार ऐसा जरूर है, लेकिन अगर मैं इसको अपने कंधे पर उठाकर चलूंगा, यानी कि इसके उसको सहूंगा, उसके लिए मैं प्रार्थनाएं करूंगा, अगर मैं उसका ध्यान रखूंगा, एक दिन मेरा परमेश्वर उसके जीवन को बदल देगा। हालेलुया। हमारे अंदर इस प्रकार का प्रेम होना जरूरी है और इस प्रकार का प्रेम निरंतर मसीह के प्रेम से भरते जाने से ही हमारे जीवनों में आएगा। किस प्रकार हम लगातार उसके प्रेम से भरें? सोलह में पढ़िए क्या लिखा है। मसीह के वचन को अपने हृदय में अधिकाई से बसने दो। किसके वचन को? किसके वचन को? मसीह का वचन कहाँ है? बाइबल में। मसीह के वचन को अपने हृदय में अधिकाई से बसने दो और सिद्ध ज्ञान सहित एक दूसरे को सिखाओ और चिताओ। हालेलुया। अपने अपने मन में अनुग्रह के साथ परमेश्वर के लिए भजन और स्तुति के आत्मिक गीत गाओ। हालेलुया। निरंतर उसके प्रेम से अगर हमें अपने आप को भरना है तो हमें क्या करना पड़ेगा कलीसिया? वचन पढ़ना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा और एक दूसरे को सिखाना भी पड़ेगा। हालेलुया। अगर हमें इसके प्रेम से भरना है तो उसके प्रेम को भरने के लिए हमें उसको देखना पड़ेगा, ध्यान से देखना पड़ेगा। अगर हमें उसे ध्यान से देखना पड़ेगा तो उसका वचन हमें पढ़ना है, उसके वचन में हम उसे देख सकते हैं, उससे सीखने की जरूरत हमें है और हम एक दूसरे को सिखाते रहें। हालेलुया। पौलुस कहता है अगर इस प्रकार तुम करते रहे तो तुम्हारे बीच की ये जो कंपटीशन है, अपने आप को एक दूसरे से बेहतर दिखाने की भावना है, ये खत्म हो जाएगी और तुम एक दूसरे के सामने मसीह को अपने जीवनों के द्वारा दिखा पाओगे। हालेलुया। वचन पढ़ें, बाइबल पढ़ें, रोजाना अपने जीवन का हिस्सा हो बाइबल पढ़ना। जिस प्रकार हम रोटी खाना नहीं भूलते, उसी प्रकार बाइबल पढ़ना भी ना भूलें। हालेलुया। मसीह के वचन को हमें पढ़ना है, सीखना है और हमें एक दूसरे को सिखाते रहना है ताकि हम एक दूसरे को थामे रहें, खुद भी सीखते रहें, प्रभु को हम देखते रहें। हालेलुया। संत अगस्तीन जो एक पाप का जीवन जीते थे, एक बहुत बुरा जिंदगी वो जीते थे, बहुत गंदी जिंदगी वो जीते थे, बीस साल उसकी माँ ने उसके लिए प्रार्थना की, लेकिन आपको पता है उसका जीवन बदला। परमेश्वर की आत्मा ने उसे प्रेरित किया एक दिन उसका वचन पढ़ने के लिए, और बाइबल का वचन पढ़ने के द्वारा अगस्तिन संत अगस्तिन बन गया। हालेलुया। परिवर्तन वचन लेकर आता है। प्रेम करना हो या किसी को माफ करना हो या किसी को सहना हो, वो प्रेम से हो पाएगा और प्रेम वचन लेके आता है। हालेलुया। परमेश्वर के वचन से प्रेम करें। सत्रह में लिखा हुआ है, और वचन से या काम से जो कुछ भी करो सब प्रभु यीशु के नाम से करो और उसके द्वारा पिता का धन्यवाद करो। हालेलुया। जब हम तो, जब आप इस प्रकार का व्यवहार भी जब अपनाते हो तो भी आप ये परमेश्वर के लिए करो, अपने आप को बहुत ज्यादा पवित्र दिखाने के लिए नहीं। जो आप करते हो वो आप इसलिए करते हो क्योंकि मेरा परमेश्वर ऐसा है, इसलिए मुझे ऐसा बनना है। जो कुछ भी तुम करो प्रभु यीशु के नाम से करो और उसके ना उसके द्वारा पिता परमेश्वर का धन्यवाद करो। इन सब चीजों को जब हम करते हैं तो हमारा उद्देश्य एक ही हो, सब बातों में मसीह को महिमा दें देना हमारा उद्देश्य रहे। सब बातों में मसीह को महिमा देना हमारा उद्देश्य रहे। मसीह के गुणों को धारण करने में, मसीह के गुणों को प्रदर्शित करने में, निरंतर मसीह के प्रेम में भरते रहने में, वचन पढ़ने, सीखने और एक दूसरे को सिखाने में, हमारा इन सबसे सब बातों में एक ही उद्देश्य हो कि परमेश्वर को महिमा मिले। हालेलुया। कलीसिया, कुलुस्सियों की कलीसिया को पौलुस ये निर्देश देता है ताकि उस कलीसिया के अंदर कोई अपने आप को ऊंचा नीचा बड़ा करके ना दिखाए, ताकि उनके मध्य वो कंपटीशन खत्म हो जाए और वो मसीह के जैसे बनते जाएं। उसका एक ही उद्देश्य था कि वो कलीसिया के अंदर जो गड़बड़ियां थी वो खत्म हो जाए और कलीसिया एकता में बढ़े, आपसी प्रेम में बढ़े। हालेलुया। तो हम अपने आप को देख सकते हैं, हमें इन बातों का ध्यान रखना है और कलीसिया के अंदर हमें अपने जीवनों को इस प्रकार जीना है और ये गंभीरता के साथ होना चाहिए। हालेलुया। ताकि हमारी कलीसिया एक ऐसी कलीसिया बन जाए जिस कलीसिया में आपसी प्रेम हो, आपसी एकता हो, एक दूसरे को उठाने का बोझ हो, एक दूसरे के लिए रोने का बोझ हो, एक दूसरे के लिए घुटने टेक कर प्रार्थना करने का बोझ हो। इस प्रकार कलीसिया एक नई कलीसिया बनती है, परमेश्वर के प्रेम से भरपूर कलीसिया बनती है। आपसी मतभेदों को अपने जीवन से मिटाएं और इस वचनों को अपने जीवन में ध्यान से लागू करें। अपनी आंखों को बंद करेंगे।